तो स्वागत है आप सभी का Bnn news के एक बिल्कुल ही नए एपिसोड के अंदर, जहां पर सिर्फ एक ही वीडियो के अंदर हम पूरे हफ्ते की सारी लेटेस्ट न्यूज को जानते हैं और हर बार की तरह इस हफ्ते भी बहुत सारी कमाल की न्यूज सामने आई है। सो इसीलिए अगर आप किसी भी न्यूज को मिस नहीं करना चाहते तो आज आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। लेकिन हाँ, अगर आप में से किसी ने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लें, ताकि जैसे हमारे चैनल की कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो वैसे ही आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकें। बाकी आपको वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट्स के अंदर Bnn news जरूर लिखना। तो आइए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Marvel की न्यूज़ के बारे में। एंड Marvel से सबसे पहली खबर है वेनम थ्री को लेकर। तो वेनम थ्री मूवी इसी महीने की 25 तारीख को रिलीज हो रही है, लेकिन अभी इसके रिलीज के कुछ ही दिन पहले इस मूवी का रन टाइम लीक हो चुका है। और अगर रूमर्स की माने तो इस मूवी का जो रन टाइम होगा वो सिर्फ और सिर्फ एक घंटा पैंतीस मिनट का होगा, यानी कि मिनट्स में देखा जाए तो टोटल नाइन्टी फाइव मिनट्स। इसके साथ ही इस मूवी के अंदर दो पोस्ट क्रेडिट सीन्स होंगे। इसके साथ ही वेनम थ्री मूवी से नल का एक नया लुक सामने आया है, जिसे आप सभी अपने सामने देख सकते हैं। लेकिन आप ये नोटिस कर पाएंगे कि इस वाले लुक के अंदर भी नल का फेस क्लियर नहीं है। लेकिन हाँ, इस फोटो से पता लग रहा है कि वेनम थ्री मूवी के अंदर हमें जो गॉड ऑफ सिम्बियोट्स नल दिखने वाला है वो काफी हद तक कॉमिक एक्यूरेट ही होगा। बाकी इसके साथ ही नल को लेकर वेनम थ्री मूवी के डायरेक्टर ने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है। वेनम थ्री के डायरेक्टर ने बेसिकली ये बोला है कि Venom the last dance movie के अंदर हमें नल के बारे में जो भी दिखाया जाएगा वो असल में मूवीज के अंदर नल की सिर्फ बिगिनिंग है, जिसका मतलब सोनी वाले आने वाली मूवीज के अंदर भी नल को बहुत बार यूज करने वाले हैं। हालांकि इसके साथ ही डायरेक्टर ने किंग इन ब्लैक को लेकर भी बहुत बड़ी बात कही है। आप जानते ही होंगे कि Marvel कॉमिक्स के अंदर किंग इन ब्लैक नल की बहुत बड़ी स्टोरी लाइन है, बल्कि ये तो एक ऐसी स्टोरी लाइन है जिसे अगर किसी मूवी के अंदर दिखा दिया गया तो वो मूवी एवेंजर्स एंड गेम से भी काफी बड़ी मूवी होगी। सो बेसिकली डायरेक्टर ने इसी king in black story line को लेकर ये बोला है कि वो इस बात को जानते हैं कि किंग इन ब्लैक बहुत ही बड़ा इवेंट है और इसीलिए वो उस कहानी को वेनम थ्री के अंदर छेड़ेंगे भी नहीं, बल्कि ऐसा करने की बजाय वो और भी बड़ी मूवीज को प्लान करेंगे और गॉड ऑफ सिम्बियोट्स नल को उन मूवीज के अंदर यूज करेंगे। इन सब के साथ साथ डायरेक्टर ने यह भी बोला है कि वो लोग मूवीज के अंदर नल की सिर्फ एक नहीं बल्कि कई सारी स्टोरीज को दिखाएंगे। सो इसीलिए दोस्तों इसका मतलब यही है कि नल हमें आने वाली मूवीज के अंदर बार बार दिखने वाला है। वैसे इसके साथ ही अभी हाल ही में वेनम के एक्टर टॉम हार्डी से जब ये पूछा गया कि क्या उनकी वेनम थ्री के अंदर स्पाइडरमैन भी दिखने वाला है, तो इस बात को लेकर उन्होंने ये जवाब दिया कि उनकी वेनम थ्री मूवी के अंदर क्या होने वाला है वो ये तो नहीं बता सकते हैं, लेकिन वो ये जरूर बता सकते हैं कि मूवी के अंदर कुछ भी हो सकता है। और वैसे भी ये उनकी लास्ट वेनम मूवी है, इसीलिए ये वाली वेनम मूवी अब तक की सारी मूवीज में सबसे बड़ी होने वाली है। वैसे दोस्तों आपके हिसाब से स्पाइडरमैन वेनम थ्री में दिखेगा या फिर नहीं, ये आप मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताना। चलिए अब स्पाइडरमैन की बात हो ही रही है तो स्पाइडरमैन से जुड़े हुए और भी न्यूज को जान लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो स्पाइडरमैन की जो एनिमेटेड सीरीज आ रही है जिसका नाम योर फ्रेंडली नेबरहुड स्पाइडरमैन है, उसी के नए लुक को Marvel ने रिवील कर दिया है और इसे आप सभी अपने सामने देख सकते हैं। इसके साथ ही बात करें स्पाइडरमैन के एक्टर टॉम हॉलैंड की, तो उनसे अभी हाल ही में कई सारे सवाल पूछे गए थे, जिसमें से सबसे पहले उनसे ये पूछा गया था कि क्या वो आगे भी स्पाइडरमैन मूवीज में काम करेंगे या फिर नहीं। सो इसी बात का जवाब देते हुए उन्होंने ये बोला है कि उन्हें स्पाइडरमैन मूवीज करने से कोई दिक्कत नहीं है और इसीलिए वो आगे भी कई सारी स्पाइडरमैन मूवीज के अंदर काम करेंगे। इसी के साथ साथ टॉम हॉलैंड ने यह भी रिवील कर दिया कि वो रॉबर्ट डाउनी जूनियर के डॉक्टर डूम होने के बारे में पहले से ही जानते थे, लेकिन अब क्योंकि ये बात एक टॉप सीक्रेट थी इसीलिए उन्होंने पहले कभी भी इस बात को रिवील नहीं किया। इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी बोला कि Mcu मूवीज के अंदर आरडीजे के आयरन मैन का उनके स्पाइडरमैन के ऊपर बहुत ही बड़ा इन्फ्लुएंस है और Mcu मूवीज में आयरन मैन ने स्पाइडरमैन को एक बच्चे की तरह संभाला है। लेकिन अब आयरन मैन के जाने के बाद वो ये चाहते हैं कि अब Mcu के अंदर माइल्स मोरालेस की एंट्री हो जाए, ताकि वो ना सिर्फ एक दूसरे स्पाइडरमैन के साथ काम कर सके बल्कि वो Mcu के अंदर माइल्स मोरालेस को वो सब कुछ सिखाएं जो कुछ उनके स्पाइडरमैन ने सिखाए। वैसे इन सबसे हटकर टॉम हॉलैंड ने अपनी एक नई कंपनी स्टार्ट करी है, जिस कंपनी का नाम है बेरो, और ये कंपनी बेसिकली नॉन अल्कोहल वाले बियर्स बनाती है। और टॉम हॉलैंड ने अपनी इस कंपनी को अभी कुछ ही दिन पहले 16 अक्टूबर को लॉन्च किया है और इसके लिए उन्होंने कुछ फोटोज भी शेयर करी है। मैं बारी बारी करके इन सारी फोटोज को आपके सामने दिखा रहा हूँ। तो चलिए बात करते हैं नए कॉमिकॉन इवेंट के बारे में। सो बेसिकली न्यूयॉर्क शहर के अंदर एक नया कॉमिकॉन हो रहा है और इसी कॉमिकॉन के अंदर Marvel ने भी पार्टिसिपेट किया है। सो वहीं से ये फोटो सामने आई है, जिसके अंदर आप ये देख सकते हैं कि एक वॉल के ऊपर Marvel ने बहुत ही प्यारा लोगो बनाया है और इस लोगो में Marvel के जितने भी वर्ड्स लिखे हैं उन सभी के अंदर Marvel के कैरेक्टर्स की इमेजेस बनी हुई हैं, जो कि देखने में काफी औसम लग रहा है। इसके साथ ही Daredevil born again series के अंदर डेयरडेविल और किंगपिन जो सूट्स पहनने वाले हैं उन सभी सूट्स को भी इस कॉमिकॉन इवेंट के अंदर डिस्प्ले किया गया है। मैं ये सारी फोटोज भी आपके सामने बारी बारी करके दिखा रहा हूँ, आप चाहें तो इन्हें रोक कर देख सकते हैं। इसके साथ ही बात करें वुल्वरीन के सूट की, तो अभी अभी ये खबर सामने आई है कि डेडपुल 3 मूवी के अंदर वुल्वरीन ने अपना जो येलो सूट पहना था उस कॉमिक एक्यूरेट सूट को बनाने के लिए Marvel को एक लाख डॉलर्स खर्च करने पड़े थे और इस अमाउंट को अगर रुपीज में निकालें तो ये पूरे 80 से पिचासी लाख होते हैं, यानी कि एक सूट को बनाने में Marvel को 80 लाख रुपए खर्च करने पड़े। हालांकि इन सब के साथ साथ Marvel वाले ब्लेड के कैरेक्टर के ऊपर एक नई गेम निकाल रहे हैं और इस गेम का नाम भी ब्लेड ही रखा गया है। सो इसी गेम का एक पोस्टर सामने आया है, जिस पोस्टर को अगर आप सभी जूम करेंगे तो आप सब यहाँ पर ब्लेड को भी देख सकते हैं, यानी कि इस गेम के अंदर हमें जो ब्लेड दिखाया जाएगा वो यही होगा। तो चलिए अब बात करते हैं Marvel के कुछ अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में, जहाँ पर सबसे पहले तो Marvel वाले आयरन मैन के ऊपर एक किड्स एनिमेटेड सीरीज बना रहे हैं, मतलब कि ये सीरीज पूरी तरह से बच्चों के लिए होगी और इस सीरीज का नाम होगा Iron Man and his awesome friends. और Marvel ने इसी सीरीज का पहला पोस्टर भी निकाल दिया है, जिसे आप सभी अपने सामने देख सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं Marvel की आखिरी न्यूज के बारे में। सो बेसिकली Marvel कॉमिक्स ने छह नई कॉमिक्स को अनाउंस कर दिया है और ये छह की छह comics one shot comic books होंगी, मतलब कि इनके अंदर काफी छोटी स्टोरीज दिखाई जाएंगी और इन सभी कॉमिक्स के अंदर Marvel वाले हमें अलग अलग कैरेक्टर्स की जोड़ियां दिखाएंगे। और ये छह कॉमिक सीरीज है Doctor Doom and Rocket Raccoon, Captain America and Volstagg, Nick Fury versus Fin Fang Foom, Spiderman versus Doctor Octopus, Ghost Rider versus Galactus and छठी और आखिरी कॉमिक है Hulk and Doctor Strange. So यही सारी थी Marvel की न्यूज। अब Marvel की न्यूज के आगे चलिए बात करते हैं डीसी की न्यूज के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले तो जेम्स गन ने उनकी आने वाली सुपरमैन मूवी से सुपरमैन और उसके कुत्ते क्रिप्टो का पहला लुक शेयर कराए एंड इस फोटो के अंदर आप ये देख सकते हैं कि सुपरमैन और उसका डॉगी क्रिप्टो एक साथ बैठे हुए हैं। हालांकि इस फोटो को शेयर करने के साथ ही जेम्स गन ने इस बात को भी कंफर्म कर दिया है कि सुपरमैन की मूवी के अंदर सुपरमैन का जो डॉगी है यानी कि क्रिप्टो, वो किसी से भी बात नहीं कर पाएगा, मतलब कि क्रिप्टो बोलने वाला डॉगी नहीं होगा बल्कि वो सिर्फ भौंकेगा। इसके अलावा Marvel के बकी बार्न्स यानी कि एक्टर सेबेस्टियन स्टैन की बात करें तो डीसी की तरफ से उनको लेकर भी एक बहुत बड़ा र्यूमर सामने आ रहा है एंड इनको लेकर ये बोला जा रहा है कि सेबेस्टियन स्टैन डीसी को ज्वाइन करने वाले हैं एंड वो डीसी की आने वाली मूवीज के अंदर बैटमैन के विलन रिडलर को प्ले करेंगे। हालांकि ऐसा होता है या फिर नहीं ये तो आगे ही पता लगेगा। इन सब के साथ ही अगर बात करें जोकर टू के बारे में तो अभी कुछ टाइम पहले ये रिपोर्ट सामने आई है कि जोकर टू के फ्लॉप होने की वजह से वार्नर ब्रोस वालों को डेढ़ सौ से दो सौ मिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ है एंड इसीलिए उन्होंने ये प्लान किया है कि वो आगे इस फ्रेंचाइजी को कंटिन्यू नहीं करेंगे। इसके साथ ही जोकर टू मूवी को डिजिटली भी रिलीज किया जा रहा है और इसीलिए अगर आप सब जोकर टू मूवी को घर बैठे देखना चाहते हैं तो आप सब उनतीस अक्टूबर से इस मूवी को आराम से देख सकते हैं। सो चलिए अब Marvel और डीसी के आगे बात करते हैं कुछ अदर न्यूज के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले तो अगले साल जो माई हीरो अकेडमी का फाइनल सीजन आ रहा है उसी के फाइनल पोस्टर को रिलीज कर दिया गया है और इस पोस्टर को आप सभी अपने सामने देख सकते हैं। इसके अलावा अगले साल फिनियस एंड फर्ब की जो सीरीज आ रही है उस सीरीज के भी पहले पोस्टर को रिलीज कर दिया गया है और ये बात कंफर्म कर दी गई है कि ये सीरीज सबसे पहले डिज्नी प्लस के ऊपर स्ट्रीम होगी। इन सबके साथ साथ रिक एंड मॉर्टी की जो सीरीज है अगले साल से उसका सीजन एट भी स्टार्ट हो जाएगा। इसके साथ ही इस सीरीज को सीजन ट्वेल्व तक भी रिन्यू कर दिया गया है, मतलब कि रिक एंड मॉर्टी सीजन बारह तक आएगी और अगर तब तक भी हिट रही तो उसके आगे भी आएगी। इनके अलावा बात करें इनविंसिबल सीरीज की तो इनविंसिबल के सीजन थ्री की ऑफिशियल रिलीज डेट सामने आ चुकी है और इसका जो सीजन थ्री है वो अगले साल के फरवरी छह से स्टार्ट हो जाएगा। बाकी सीजन थ्री के अंदर ही इनविंसिबल का एक नया लुक दिखने वाला है क्योंकि सीजन थ्री के अंदर इनविंसिबल अपना नया सूट पहनेगा और उसका नया लुक कैसा दिखेगा उसे आप सब इस पोस्टर में देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कुछ एनिमे गेम्स के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले बैंडाई नामको नाम की एक गेमिंग कंपनी थी जो कि काफी टाइम से नरूटो और वन पीस के ऊपर गेम्स को डेवलप कर रही थी, लेकिन अब जाकर इस कंपनी ने इन दोनों गेम्स को कैंसिल कर दिया है, यानी कि अब ना तो नरूटो की गेम आएगी और ना ही वन पीस की। और कंपनी ने ऐसा इसीलिए करा है क्योंकि ये कंपनी काफी घाटे में जा रही है। हालांकि जहां पर एक बुरी खबर आई है वहीं पर एक अच्छी खबर भी आई है और ये अच्छी खबर ये है कि ड्रैगन बॉल के ऊपर जो नई गेम आई थी जिस गेम का नाम ड्रैगन बॉल स्पार्किंग जीरो था, उसी गेम ने अपने रिलीज होने के साथ ही सिर्फ पहले चौबीस घंटों के अंदर अपनी गेम की तीस लाख यूनिट्स को सेल कर दिया है, यानी कि सिर्फ एक दिन के अंदर तीस लाख लोगों ने इस गेम को खरीद लिया है और इसीलिए ये वाली गेम ड्रैगन बॉल की सारी गेम्स में से सबसे तेजी से बिकने वाली गेम बन चुकी है। वैसे आप एनिमे गेम्स खेलते हैं या फिर नहीं ये आप मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताना और अगर खेलते हैं तो कौन सी खेलते हैं वो भी जरूर बताना। तो दोस्तों ये थी वीडियो इस हफ्ते की BNN news के ऊपर। आपको वीडियो कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट्स में बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें। और इन सब के साथ साथ अगर आपका वीडियो को शेयर करने का मन हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। बाकी आपको ऐसी और भी कमाल के वीडियोस देखनी हो तो उसके लिए आप सब हमारे चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।